सवाल लंबर एखाली पेट अज्माइन खाने से सेहत पर क्या आशर होता है दरसल अज्माइन का सुबा खाली पेट शेवन करने से पेट संबंदी बिमारी नहीं होती है अज्माइन पेट के लिए काफे फायदे मना जाता है अगर कोई रोजाना नियमी तुरूप से सुबह गुनगुने पानी के साथ अजवाइन का सेवन करता है तो इससे पांचेंदत मजबूत होता है साथी SADD की शिकायद भी नहीं होती है इसके अलावा अजवाइन का सेवन किड्नी के लिए भी फायदेवन माना जाता है अगर कोई रोजाना नियमी तुरूप से सुबह खाली पेट अजवाइन का सेवन करता है तो इससे किड्नी का स्टोन ठीक होने में काफी मदद मिलती है इसके साथ ही मौसम बदलने की वज़ा से अक्सर लोगों को सर्दी खासी जुखाम जैसे वाइरल इंफेक्शन हो जाता है लेकिन अगर कोई रोजाना सुबा खाली पे गुनगुने पानी के साथ अजमाइन का सेवन करता है तो काफी हद तक बाइडल इंफेक्शन से बस सकता है साथ ही अजवाइन के सेवन से रोग परती रोग शम्ता भी बढ़ती है इसके अलावा अजवाइन में एंटी इंफिलिमेंटरी कुण पाये जाते हैं इसके सेवन से जोड़ों के दर्स से छुटकारा मिलता है अगर किसी को जोड़ों के दर्द की शिकायत हो तो उसे अजवाइन का सेवन करना चाहिए इसके अधरित आजकल की एनएमी जीवन सेली की वज़ा से जारता लोग बढ़ते वजन की वज़ा से परेशान है लेकिन अगर किसी को कम बज़न करना हो तो उसे रोजाना सुबा खाली पिर गुन्गोने पाने के साथ अजबाईन का सेवन करना चाहिए इससे बज़न असानी से कम हो जाता है सबाल नमबर दूद और अजबाईन एक साथ खाने से क्या होता है तरसल अजवाईन और दूद शरीक की कई बिमारियों को तूर करने में काफी पाइदेबंद होता है दूद और अजवाईन का स्तमाल सरदियों से होता आ रहा है जहां दूद कैंसंसे भरपूर होता है तो महीं अजबाइन को एक प्राकतिक एंटी औकस्टिडेंट भी कहा जाता है जो पेट से सम्बंदित कई बिमारियों में बेहत कारगा साबित होता है सोने से पहले अजबाइन को एक चम्बर शहद में मिला कर दूद के साथ पीना चाहिए ये प्रुशों के यून स्वास्टे के लिए बेहत फाइदेबंध होता है इसके अलाव़ सर्दी और खासी के समस्यव में अजबाएन को दूद में मिला ले और हो सके तो इसमें हलदी में मिला ले और दो किलास दो से तीन दिनों तक इसका सेवन करे इससे सर्दी खासी से चुटकारा मिलने में काफी मदद मिलती है इसके साथी अजवाइन स्वासपद फैपड़ों के स्वास्ते के लिए भी अच्छी होती है जिने धूल से एलरजी है या फिर अस्तमा की रोगी है उनके लिए अजवाइन का सेवन करना काफी फायदे मन हो सकता है इसके साथी उसमें दूद मिला देने से इसका लाव ओद भी बढ़ जाता है सवाल नमबर तीन रात को सोने से पहले अजवाइन खाने के क्या फायदे होता है दरसल रात को अगर आपको अच्छी नीन नहीं आती है तो आप अजवाइन का सेवन कर सकते है रात में सोने से पहले अगर आप अजवाइन का सेवन करते हैं तो इससे आपको मस्तिक शान दोता है जिससे आपको अच्छी नीन आ सकती है साथ ही इससे आपको कोई साइड एफेक्ट भी नहीं होता है अगर आपको सर्दी जखाम की परिशानी है तो रात में सोने से पहले گरम पानी के साथ अजवाइन का सेवन करे इससे आप सर्दी जखाम से राहत पा सकते है अगर आपको कमर्दत की शिकायत रहती है तो रात में सोने से पहले एक चम्मच भूनी हुई अजवाइन का सेवन करे अजवाइन खाने के बाद एक गलास गरम पानी जरू पिये दियान रखे कि इसका सेवन खाने कोई बाद ही करे इससे कुछी दिनों में कमदर से अराम मिल सकता है इसके अलावा आप अजवाइन का लेप लगाएं इससे आपको काफी अराम मिलेगा इसके अलावा कबज की परेशानी को दूर करने के लिए एक चम्मच कच्छे अजवाइन को तबे पर भून ले अब रात में सोने से पहले उसे चबा कर खाए इसके बाद गरम पानी पी ले इससे सुबह तक आपका पेट साफ हो सकता है सवाल लंबर चार अजवाइन खाने का सही समय और तरीका क्या होता है दरसल अजवाइन भूग बढ़ाने का काम भी करती है इसके लिए एक चमच अजवाइन को गुनगुने पानी के साथ खाए इससे अच्छी भूग लगेगी अगर किसी को गैस या पेट फूलने की समस्या है तो अजवाइन को तवे पर भूनकर उसे नीमुवा नमक के साथ चाटने से रात मिलती है पाचतन को तुरुस रखने के लिए अजवाइन का पानी भी पी सकते है अगर किसी को फुलू है या गले में खराश की समस्या है तो एक चोथाई अजवाइन एक चुटकी नमक और एक लोंग को मुँ में रखकर चूसे इससे कुछ राहत मैसूस होगी इसके लावा खाना बनाते समय दालिया सबजी में अजवाइन का तड़का लगाने से खाना स्वादिश भी बनेगा और उसे पचाने में असानी भी रहेगी सवाल नमबर पाज तेजी से वज़न कम करने के लिए अजवाइन को कैसे खाए दरसक तेजी से वजन कम करने के लिए आप रोज सुबा खाली पेट अजवाइन का सेवन करें इससे आपको फाइदा मिलेगा आप चाहे तो इसे गुनगुने पानी के साथ ले सकते है या अपने खाने में अजवाइन की मातर बढ़ा सकते है बजन कम करने के लिए आप 25 ग्राम अजवाइन को एक ग्लास पानी में पूरी रात के लिए भिगो दे अब सुबा खाली पेट अजवाइन के पानी को पिए लगातर 20 दिनों तक आपको अजवाइन का पानी पीना है इससे आपको कुछ दिनों बाद ही अंतर दिखने लगेगा अगर आप रात को भिगो कर नहीं पीना चाहते तो सुबर एक ग्लास पानी में एक चमच अजवाइन डाल कर एक पेन में उबाल ले अब इसमें चार से पांच पत्ते तुलशी के डाल कर उबाल ले छान कर इससे थोड़ा गुनगुना पीए इसके अलावा अजवाइन का सेवन करते हैं वक्त उस बातों का ध्यान जरूर रहना चाहिए जैसे जल्दी बज़न कम करने के चक्कर में जादा अजवाइन का परियोंग ना करें गर्मियों में जादा अजवाइन का पानी पीने से पेट में जलन हो सकती है पेगनेट महिलाएं अजवाइन कमगाएं अजवाइन की गरम तासिर होने की बज़ा से गरब पात का खत्रा भी हो सकता है सवाल नमबर 6 अजवाइन का पानी पीने के अद्वर फायदे क्या होता है 10 शरीम चर्वी बढ़ने के कारण मुटापे की समस्यों को नियंतिर करने के लिए अजवाइन वाले पानी का उपयोग किया जा सकता है सुबा खालिपेट अजवाइन वाले पानी के सेवन से बजन को असानी से कंट्रोल किया जा सकता है इसके अलावर जिन महिलाओं को पिरियस के दोरान पेट में दर्थ के समस्या रहती हैं उनके लिए अजवाइन वाला पानी पीना काफी फायदे मत हो सकता है अजवाइन वाले पानी के सेवन से पिरियस के दोरान होने वाले दर्थ को कम किया जा सकता है इसके साथी महिलाओं में पेगनेंसी के बाद शरी में रक्त का परभा समान तरीके से होना बेहर ज़रूरी माना जाता है ऐसे में यदि आप अजवाइन वाले पानी का सेवन करते हैं तो आप इस समस्या से छुटकारा पा सकते हैं इसके अतिर खराब लायते श्टाइल और खानपान के कारण आज के समय में अधिकांस लोगों में पेट गैस की समस्या देखी जाती है अगर आप भी पेट गैस की समस्या से परिशान हैं तो अजवाइन वाले पानी का सेवन करें यह गैस और पेट दस से राहत दिलाने में मदद कर सकता है सवाल लंबर साथ अजवाइन के सेवन से क्या नुफसान हो सकता है दसल अजवाइन में फाइवर की भरपूर मातरा पाए जाती है जिस कारण इसे अधिक मातरा में लेने से पेट में गैस, पेट फूलना, सूजन, एठन जैसे समस्या हो सकती है अगर कोई अजवाइन का अधिक मातरा में सेवन करता है तो इस से एसेड़ी के समस्या कम होने की जगा बढ़ सकते है इसके लावा हमेशा ताजी अजबाईन कही उपयोग में लाना चाहिए क्योंकि पुरानी हो जाने पर इसका तेली अंच खतम हो जाता है तेली अंच की खतम होने से इसका पूरा फाइदा नहीं मिलता है काले के इस्तान पर रस का परियोग करना बहतर होता है अजवाइन का अधिक सेवन करने से सिर्दत की शिकायत हो सकता है